जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। मुनव्वर फारूकी एक बार फिर से चर्चाओं में है। चर्चाओं में रहने का कारण इस बार फिर से वही है जो पिछले दो एक महीने से हो रहा है। उनका शो जो था बैंगलोर में वो कैंसिल हुआ और ये करीब दो महीने में बारहवां शो है जो कि कैंसिल हुआ। इसके बाद मुनव्वर फारूकी ने सोशल मीडिया पर इस बात का ऐलान सा कर दिया है कि अब वो कॉमेडी नहीं करेंगे। उन्होंने कहा है कि मैं डन हो चुका हूँ, इनजस्टिस है, अन्याय है, सभी तरह की बातें उन्होंने सोशल मीडिया पर कह दी, जिसके बाद में सोशल मीडिया ऑब्वियस सी बात है जैसा कि हमेशा होता है, दो धड़ों में बट गया। एक जो कह रहा है कि भाई मुनव्वर फारूकी के साथ गलत हुआ और एक जिसमें कि लोग कह रहे हैं कि नहीं मुनव्वर फारूकी के साथ सही हुआ। दरअसल ये पूरी बात गोधरा कांड के ऊपर जो इन्होंने एक वीडियो किया था उसके ऊपर आकर टिक गई है। उसमें इन्होंने जिस तरीके से मॉक किया था, जिस तरीके से उन्होंने कहा था कि इसके पूरे डायरेक्टर जो थे, मैं देख रहा था बर्निंग ट्रेन, मुझे लग रहा था मूवी चल रही है, मेरे पिताजी ने आकर वो बंद कर दिया और कहा कि नहीं एक न्यूज़ चैनल है, मतलब, और मुझे लगा कि इस मूवी का डायरेक्टर तो अमित शाह है। इस तरह की सब बातें उन्होंने कही थी और गोधरा कांड का उन्होंने साफ तौर पर मजाक उड़ाया था जो कि लोगों को पसंद नहीं आया था। और ये कई सारी क्लिप्स में से एक क्लिप है, जैसे एक और क्लिप इनकी वायरल हुई थी जिसमें कि ये कह रहे थे कि माधुरी गा रही है कि मेरा पिया घर आया ओ राम जी, तो भाई ये सीता को क्या करना, और काफ़ी गलत अपशब्दों का प्रयोग किया था उन्होंने भगवान राम और माता सीता के बारे में, जिनसे कि लोग ऑफेंड हो गए थे। और आज भी लोग यही कह रहे हैं कि भाई मुनव्वर फारूकी के साथ गलत हुआ, लेकिन अगर गलत हुआ है और ये सब हिंदू लोगों की इंटॉलरेंस के कारण हो रहा है तो मुनव्वर फारूकी को करना ये चाहिए कि हिंदुओं की इंटॉलरेंस का जवाब देना चाहिए और उनको दूसरे धर्मों को लेकर भी इस प्रकार के मजाक करना चाहिए जिससे कि हिंदुओं का मुंह बंद हो जाए। लोग इस प्रकार की ही बातें कर रहे हैं, लेकिन इन सभी चीज़ों के बीच में कुछ लोग ऐसी भी बातें कर रहे हैं जिनका कि दिमाग ना अलग ही लेवल का घुमा हुआ है। मतलब जस्टिफाई करना किसी को सही होता है, पर एकदम अंधों की तरह जस्टिफाई करना, आप इस चीज़ को कैसे जस्टिफाई करोगे, ये समझ से बिल्कुल परे है। हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ाने वाले स्टैंड अप कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी के बचाव में मीडिया का एक हिस्सा इतना पागल हो गया है कि अब गोधरा में राम भक्तों को ट्रेन में जिंदा जलाए जाने वाली घटना का भी समर्थन कर रहा है। ये करतूत Milli Gazette नाम के एक मीडिया संस्थान ने करी है, जिसके संस्थापक डॉक्टर जफरुल इस्लाम खान दिल्ली सरकार की दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष रह चुके हैं। वो फिलहाल इस वेबसाइट के संस्थापक, अ, संपादक के पद पर भी हैं। असल में ये सब Anand Ranganathan के एक ट्वीट से शुरू हुआ, जिसमें उन्होंने कहा कि इजराइल में यहूदी एक वेब सीरीज को लेकर काफ़ी पसंद कर रहे हैं इस समय, जिसमें एडोल्फ हिटलर के मानवीय पक्ष को दिखाया गया है, उसके शाकाहार और कुत्तों के प्रति प्यार को भी इसमें दर्शाया गया है। उन्होंने लिखा कि इस वेब सीरीज का नाम the empire रखा जाना था, लेकिन फिर किसी ने इसका नाम द रीश रख दिया। उन्होंने लिखा कि अगर आप यहूदी हैं तो इस वेब सीरीज को ज़रूर देखना चाहिए। इसके बाद जेएनयू के प्रोफेसर Anand Ranganathan ने लिखा कि मुनव्वर फारूकी के लिए उनसठ हिंदू पुरुषों और महिलाओं, बच्चों, शिशुओं को गोधरा में जिंदा जलाया जाना एक ऑशविट्ज़ कैंप में नाजियों द्वारा यहूदियों के नरसंहार के समान ही है। अगर वो सोचते हैं कि ऐसी घटनाओं का अमानवीयकरण करना मजाक मस्ती है, तो फिर आप एक मानसिक रूप से पागल व्यक्ति हैं, आपको मेडिकल मदद की ज़रूरत है। जफरुल इस्लाम द्वारा संचालित Milli Gazette ने इसी ट्वीट पर प्रतिक्रिया दी।
इस पर प्रतिक्रिया देते हुए उन्होंने इंग्लिश में लिखा कि did Munawar commented that even if a puppy comes under his car he gets sad, what can be more dehumanizing than this Anand? Godhra was akin to Auschwitz now. Wow. The Jews uh, were uh, were attacking vendors peoples on the train and on the station to celebrate demolition of a religious building. Media संस्थान ने संवेदनहीनता का परिचय देते हुए लिखा कि क्या मुनव्वर फारूक़ी ने इस तरह की कोई टिप्पणी करी कि अगर उसकी कार के नीचे कोई एक कुत्ता भी आ जाए तो वो दुखी हो जाता है? इससे ज़्यादा अमानवीयकरण आखिर क्या हो सकता है? क्या गोधरा और ऑशविट्ज़ समान है? वाह। यहूदी ट्रेन में ठेले वालों और लोगों पर हमला कर रहे थे, साथ ही वो रेलवे स्टेशनों पर हमले कर रहे थे कि एक धार्मिक इमारत को गिराए जाने का जश्न मना रहे थे। लोगों ने Milli Gazette से पूछा कि क्या हिंदुओं को जिंदा जलाया जाना उसके लिए दुख भरी घटना नहीं है? ऑब्वियस सी बात है। इसके ऊपर दिल्ली के पूर्व मंत्री कपिल मिश्रा ने मीडिया संस्थान के बयान की आलोचना करते हुए लिखा कि उनसठ मासूम, जिसमें कि सत्ताईस महिलाएं और दस छोटे बच्चे भी शामिल थे, ये सब साबित कर किया जा रहा है कि इस Milli Gazette का संपादक जफरुल इस्लाम नामक दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष बनाया गया। लोगों ने मीडिया संस्थान को हिंदूफोबिक करार दिया। लोगों ने पूछा कि मुस्लिम भीड़ द्वारा हिंदुओं को जिंदा मारे जाने की घटना को वो जायज़ आखिर क्यों ही ठहरा रहा है। गौरतलब है कि अट्ठाईस अप्रैल को जफरुल इस्लाम ने ट्वीट किया था कि कट्टर हिंदुओं को शुक्र मनाना चाहिए कि भारत के समुदाय विशेष ने अरब जगत से कट्टर हिंदुओं द्वारा हो रहे घृणा के दुष्प्रचार, लिंचिंग और दंगों को लेकर कोई शिकायत नहीं करी है। जिस दिन ऐसा होगा उस दिन अरब के लोगों एक आंधी लेकर आएंगे, एक तूफान खड़ा कर देंगे। जफरुल खान के समर्थन में आठ मई को बीस मौलवियों द्वारा नेताओं ने एक संयुक्त बयान जारी करते हुए उनके खिलाफ दर्ज देशद्रोह के मुकदमे को वापस लेने की भी मांग करी थी। मतलब आप देखिए जरा मैग्नीट्यूड किस हद तक बढ़ता जा रहा है चीज़ों को सिर्फ और सिर्फ जस्टिफाई करने के लिए। इस बारे में मुझे तो कुछ नहीं कहना है, अब आप लोगों का कहना है इस मामले में मुझे comment करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।